Hello guys, welcome to the channel. आज की वीडियो स्पेशली UPSC Aspirants के लिए और UPSC lovers के लिए है। आज मैं आपको ऐसी सिक्स नॉवेल सजेस्ट करूंगी जो आपको बहुत ज़्यादा इंस्पायर करेगी और मोटिवेट भी करेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। सिक्स पर है माँ I have become a collector, एक बाल मजदूर से आईएएस बनने तक का सफ़र। कितनी दिक्कतों को पार करने के बाद और अपने सपनों को पाने तक का सफ़र। बुक को राजेश पाटिल ने लिखा है। बहुत ही मोटिवेशनल बुक है, आप इस बुक को ज़रूर ट्राई करिए, आप भी बहुत मोटिवेट होंगे अपने गोल को अचीव करने के। चलते हैं नंबर फाइव की तरफ। नंबर फाइव पर है once upon an IAS exam. इसका हिंदी ट्रांसलेशन भी अवेलेबल है और इसके राइटर हैं के विजय कार्तिकेयन। इस बुक की स्टोरी का मेन कैरेक्टर है विशी। वो आईएएस एग्ज़ाम में फ़ेल हो गया, अब उसे आगे क्या करना है उसको पता नहीं। सेकंड कैरेक्टर है रितिका। विशी जिससे प्यार करता है उसे करियर और लव दोनों ही दूर जाता नज़र आ रहा है, आगे उसे फिर से कोशिश करनी है। ये बुक आपको एक और कोशिश करना सिखा देगी। नंबर फोर पर है डायनेमिक डीएम, जिसको लिखा है कुमुद वर्मा ने। ये बुक आईएएस डॉक्टर हीरा लाल के बारे में है। उन्होंने बांदा में क्या-क्या काम किया और कैसे उसे डेवलप किया, ये बहुत ही ब्यूटीफुली डिस्क्राइब किया गया हुआ है। UPSC Aspirants के लिए बहुत ही मोटिवेशनल बुक है। एक अधिकारी जो इतनी ईमानदारी और लगन से काम करता है, ये बुक भी आपको ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। नंबर थ्री पर है हौसले की ऊंची उड़ान, जिसके राइटर हैं सुरेंद्र मोहन। इस बुक का मेन कैरेक्टर है मोहन, जो काफ़ी गरीब फैमिली से बिलोंग करता है और बहुत मुश्किलों के बाद यूपीएससी का एग्ज़ाम देता है और अपने मुकाम को हासिल करता है। ये बहुत ही अच्छी बुक है। ये उस मंत्र के बारे में बताती है जिससे हम अपने गोल को अचीव कर सकते हैं। तो इस बुक को आप ज़रूर ट्राई करिए। तो बढ़ते हैं नंबर टू की तरफ। नंबर टू पर है ट्वेल्थ फेल, जिसके राइटर हैं अनुराग पाठक। इस स्टोरी का मेन कैरेक्टर है मनोज। पूरी स्टोरी इसी के इर्द गिर्द घूमती है। मनोज एक गांव में रहता है और उसका पढ़ने लिखने में कोई ख़ास इंटरेस्ट नहीं है। वो क्लास ट्वेल्थ में फ़ेल हो जाता है। फिर उसकी लाइफ में कुछ ऐसा होता है जो उसे मनोज कुमार शर्मा से आईपीएस मनोज कुमार शर्मा का सपना दिखा देता है। मनोज निकल पड़ता है अपनी आईएएस बनने की जर्नी में। ये बुक आप ज़रूर पढ़िए, आप ज़रूर इंस्पायर होंगे। तो चलते हैं नंबर वन की तरफ। नंबर वन पर है डार्क हॉर्स। ये बुक पर्सनली मेरी फेवरेट है। इस बुक में आपको सिविल सर्विस के स्टूडेंट्स के लाइफ को बहुत करीब से जानने का मौका मिलेगा। इतने लोग मुखर्जी नगर अपना आईएएस बनने का सपना लेकर जाते हैं, लेकिन उनमें से कुछ ही लोग वो सपना पूरा कर पाते हैं और बाकी फिर से मेहनत करने लगते हैं, फिर से कोशिश करने में लग जाते हैं। बुक से मुझे एक बात ये समझ में आई कि हर कोई एक ही फील्ड के लिए नहीं बना है। आप अपने अंदर के टैलेंट को पहचानिए और अपने फील्ड के डार्क हॉर्स बन जाइए। ये बुक आप हंड्रेड परसेंट मिस मत कीजिएगा। और भी बुक्स रिलेटेड वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.